How to make MCQ concise notes of your previous year questions from NEET PG, INI and FMGE. Hi friends, I am Dr. Rishikesh and I secured a rank of 314 in this year NEET PG exam. और इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा कि कैसे आप अपने MCQs जो आप हज़ारों MCQs करते हो ना, उसके आप एक शॉर्ट नोट्स बना सकते हो और उसको जल्दी से जल्दी रिवाइज कर सकते हो। इसी तरीके का एक वीडियो मैं इंग्लिश में पहले ही बना चुका हूँ, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो। लेकिन ये वीडियो एक नए सबसेट ऑफ क्वेश्चंस के साथ है और विथ इंग्लिश सबटाइटल्स है। जिनको हिंदी में ज़्यादा समझ आता है उनके लिए मैंने ये वीडियो बताई है, क्योंकि कई सारे आप ऐसे थे जो आप रिक्वेस्ट कर रहे थे कि हिंदी में एक MCQ concise notes की वीडियो बनाओ, तो ये वीडियो प्रॉपरली उनके लिए है, लेकिन इंग्लिश वाले भी इसको इंग्लिश सबटाइटल्स में देख सकते हैं। तो इस वीडियो में बेसिकली मैं यही करूँगा कि मैं 10 ऐसे एग्जाम्पल्स दूंगा डिफरेंट तरीके के क्वेश्चंस के, जिसमें कि ऐसे क्वेश्चंस होंगे जैसे कि फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस होंगे, क्लिनिकल क्वेश्चंस होंगे, मल्टीपल करेक्ट वाले क्वेश्चंस होंगे, और आप कैसे इनके शॉर्ट नोट्स बना सकते हो। फ्रेंड्स, ये जो शॉर्ट नोट्स की टेक्निक है ना, ये मैं ही नहीं बहुत सारे टॉपर्स करते हैं अपने नोट्स को समराइज़ करने के लिए। बेसिकली PYQs को हम ये सोच सकते हैं कि PYQs हैं दोबारा थोड़ी आ जाएंगे सेम, लेकिन हम PYQs को नहीं ये पढ़ रहे हैं इसमें, हम PYQs के एक्सप्लेनेशन का शॉर्ट नोट बना रहे हैं। और इससे क्या होगा फ्रेंड, जब इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो बेसिकली आप उसको सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि जो हमारे पेपर होते हैं वो बेसिकली 5 टू 10 ईयर्स के PYTs मतलब प्रीवियस ईयर टॉपिक्स पे बेस्ड होते हैं, और PYQs का जो एक्सप्लेनेशन होता है वही प्रीवियस ईयर टॉपिक बनता है। और मैं इसमें आपको बताऊंगा कि कैसे आप 50 जो MCQ होते हैं एक मॉड्यूल के, या 30 या 40 MCQ होते हैं, आप कैसे उसको एक पेज में कन्वर्ट कर सकते हो और जल्दी से जल्दी रिवाइज कर सकते हो। क्योंकि at the last time of examination जो आप रिवाइज कर रहे हो लास्ट के 2 वीक्स में, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपकी रैंक को डिसाइड करने में। और फ्रेंड्स, अगर आपको इस NEET PG के स्ट्रगल से बाहर आना है ना, तो आपको अपने PYQs पे एक अच्छा कमांड होना चाहिए। अगर उस पर आपने कमांड नहीं किया तो डेफिनेटली आपकी रैंक नीचे जा सकती है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप फेल ही हो जाओगे, लेकिन अगर आपको अपने एग्जाम में एक्सेल करना है, आपको टॉप करना है, आपको अपना ड्रीम बनाना चाहिए, तो उस पर कमांड होनी चाहिए। और उसके लिए आपको PYQs के शॉर्ट नोट्स की ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि इससे क्या होगा ना, कई सारे हम बेसिकली हम करते हैं क्या है कि हम जो हमारे क्वेश्चन इनकरेक्ट होता है हम उनका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं और उसको बस स्लाइड कर देते हैं, क्योंकि हम उतना पढ़ ही नहीं पाते दोस्त। उसके जो एक्सप्लेनेशन होते हैं बार बार हम नहीं पढ़ सकते हैं और हमसे मिस हो जाते हैं पॉइंट्स। ये काम मैं भी शुरुआत में करता था, लेकिन इसको मैंने जल्दी रियलाइज़ कर लिया कि ऐसे काम नहीं चलने वाला, आपको नोट्स बनाने ही पड़ेंगे। और उस नोट्स का फ़ायदा ये होगा कि जब आप रिवाइज़ करोगे तो बहुत क्विक टाइम में रिवाइज़ कर लोगे। और इस वीडियो में मैं आपको समराइज़ करूँगा वो कैसे आप कर सकते हो। तो बिना किसी देरी के हम वीडियो पे आते हैं, उन 10 क्वेश्चंस को देखते हैं, हर टाइप के क्वेश्चंस। तो सबसे पहले हम पहला क्वेश्चन लेंगे।
फ्रेंड्स, ये जो दस क्वेश्चन ले रहा हूँ ना, ये सारे के सारे क्वेश्चन वो ऐसे क्वेश्चन हैं जो मुझे नहीं आते थे, जो मैंने इनकरेक्ट करे थे, ठीक है। तो उनके मैं शॉर्ट नोट्स आपको बता रहा हूँ कि कैसे बनाए थे मैंने। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। जो पहला क्वेश्चन बेसिकली था कि उस समय मेरे को ये क्वेश्चन बिल्कुल आइडिया नहीं था कि कैसे क्या है, इसका आंसर क्या होगा। What is the treatment of choice for irradiation in chordoma. Chordoma patient में ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस क्या है इरेडिएशन के लिए, कौन सी मतलब इनमें से रेज देंगे। तो इस क्वेश्चन का ना एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हो इतना सारा है। जब आप दोबारा इसको रिवाइज करने जाओगे कम से कम दो से तीन मिनट ले लोगे, लेकिन आपके एक वाइज क्या होगा कि अगर आप एक वाइज डिसीजन लेना चाहते हो तो आप एक वाइज डिसीजन ये ले सकते हो कि आप उसका एक शॉर्ट नोट बना लो इस तरीके से, और उसमें क्या होगा कि आप क्या लिख सकते हो कि कॉर्डोमा लिख सकते हो, notochord that is the origin, और फिर क्लाइवस मोस्ट कॉमन साइट, और हाई डोज रेडिएशन का मतलब ये है कि ये रेडियो रेजिस्टेंट है एक तरीके से, और फिर आप इसमें प्रोटोन थेरेपी देते हो। तो अब इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आया ना, कोई अलग तरीके का भी क्वेश्चन आया, तो आपके पास अगर ये सारी इन्फॉर्मेशन है तो आप रूल आउट ज़रूर कर सकते हो। इसीलिए जब भी मैं सोर्सेज वीडियो अपनी बनाता हूँ तो उसमें कहता हूँ कि आपको BTR करना है, रैपिड रिवीजन करना है और उसके साथ PYQs करना है विद एक्सप्लेनेशन। तो बेसिकली आप ये सारी इन्फॉर्मेशन भी ऐड कर रहे हो। मेरे दोस्त, कभी भी जो BTR है, RR है, वो थ्योरी को तो रिप्लेस नहीं कर सकता है, लेकिन हम उसको रिवाइज ही नहीं कर सकते थ्योरी कंटेंट को। इसीलिए मैंने बोला था कि आप ऐसे बनाओगे नोट्स, मैंने बनाए हैं और मैं ऑनेस्टली आपको बता रहा हूँ कि मैं यही तीन सोर्सेज करता था और मैंने सारे एग्जाम्स में एक्सप्लेन किया है। आपको भी यही करना है, आप भी ज़्यादा स्ट्रेस भी नहीं आएगा आपके दिमाग पर और आप ईजिली अपना सिलेबस भी कवर कर पाओगे। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन बेसिकली था साइकियाट्री पोर्शन से, Freud's theory of dream includes all except. अब ये थ्योरी ऑफ ड्रीम पे क्वेश्चन था जिसमें से ऑल एक्सेप्ट टाइप का क्वेश्चन था। इस तरह के क्वेश्चन INI में ज़्यादा पूछे जाते हैं, लेकिन हम NEET PG में भी पूछे जाने लगे। तो बेसिकली आपको इसमें से बताना था ऑल एक्सेप्ट टाइप का था। तो मैंने क्या किया, फ्रूट्स थ्योरी ड्रीम लिखी और SCD लिख दिया। SCD में सिंबलाइजेशन, कंडेंसेशन और डिस डिस्प्लेसमेंट तीनों आ गया। लेकिन अब जब इस तरह का क्वेश्चन दोबारा आ सकता है तो कोरिलेशन और सी कंडेंसेशन से आप कंफ्यूज हो सकते हो। तो आपने क्या करना है, कोरिलेशन पे क्रॉस लगा देना है। इससे ये पता चलता है कि फ्रूट्स ड्रीम थ्योरी में कोरिलेशन नहीं था, सिगमंड फ्रॉइड की जो थ्योरी थी उसमें कोरिलेशन नहीं था, बेसिकली कंडेंसेशन, सिंबलाइजेशन और डिसलोकेशन था सिगमंड फ्रॉइड की ड्रीम थ्योरी में। तो इस तरीके से अगर इसका क्वेश्चन आता है कि मान लो सिगमंड फ्रॉइड की ड्रीम थ्योरी में से इनमें से कौन सा इंक्लूडेड था, तो आप अगर आपको SCD याद है ना तो आप इसमें से एक को निकाल के अपना रूल आउट करके इसका भी आंसर निकाल सकते हो। तो ये फ़ायदा होता है MCQ quick notes बनाने के। और ये सारा जो ये ताम झाम है ये आपको दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि जब भी हम स्क्रीनशॉट लेके रख लेते हैं तो हम दोबारा उसको पढ़ते हैं, इतना सारा पढ़ेंगे फिर दो तीन मिनट लगेंगे, तो आपको कम से कम एक घंटा लग जाएगा तीस क्वेश्चन सॉल्व करने में। लेकिन ये पढ़ोगे ना दस पॉइंट, अभी मैं आपको दिखाऊंगा दस पॉइंट्स, आप तीन से साढ़े चार मिनट में कवर कर लोगे। मैंने सेम यही टेक्निक अपनाई थी अपने MCQs cover करने में।
अब तीसरे क्वेश्चन पे आओ। अब देखो पल्सस बाइजेमिनस वाला क्वेश्चन था। अब ये पल्सस वल्सस जब भी आता है ना तो नॉर्मल लोगों के तो बस ऐसे ऐसा रहता है ये क्वेश्चन जल्दी से भाग जाए। कुछ लोग ही होते हैं जिनको ये पसंद आता है, तो उस समय मुझे भी ये क्वेश्चन बिल्कुल पसंद नहीं आता था और ऊपर से ऑल ट्रू एक्सेप्ट टाइप का क्वेश्चन था। जब आप इसको ये सारे जब आप इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ने जाओगे, कंपनसेटरी पॉज, फिर पल्सस अल्टरेस, रिदम इरेगुलर, ये सारी प्रीमेच्योर बीट, ये सारा पढ़ते ही ना अगर लास्ट टाइम में अगर आप इसका एक्सप्लेनेशन भी पढ़ रहे हो रिवाइज रिवीजन के दौरान, आपको बस लगेगा कि ये क्वेश्चन जल्दी से हटा दो और आप इसको सही से रिवाइज भी नहीं कर पाओगे। लेकिन उसका क्या बेटर आइडिया है, उसका बेटर आइडिया है कि आपने क्या लिखना है, पल्सस बाइजेमिनस लिखा मैंने, इसमें आप देख सकते हो कि क्या लिखा मैंने, पल्सस बाइजेमिनस लिखा, पल्सस अल्टरेंस लिखा। बेसिकली ये दोनों एक दूसरे के डिफरेंशियल डायग्नोसिस थे। क्वेश्चन का जब पहली बार पढ़ोगे उसी से पता चल जाएगा। और उसके बाद ये लिखना है कंपनसेटरी पॉज पल्सस बाइजेमिनस में प्रेजेंट है और पल्सस अल्टरेंस में नेगेटिव है, और प्लस में इरेगुलर पल्सस बाइजेमिनस है और पल्सस अल्टरेंस रेगुलर है। अब इसका फ़ायदा क्या है कि अगर कोई भी क्वेश्चन आता है पल्सस अल्टरेंस को लेकर तो आपको एक फैक्ट तो पता है रूल आउट करने के लिए, इसमें कंपनसेटरी पॉज एब्सेंट रहती है और इरेगुलर होता है। अब ये BTR और RR में ऐसा इतना ज़्यादा एक्सप्लेन करके नहीं बताया जाएगा, वो PYQs करोगे, उसके एक्सप्लेनेशन करोगे, वो PYQ बनेगा और इस तरीके से आपको ऐड करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको दोस्त इसका जब आप दोबारा जब रिवाइज करोगे तो फिर से ये नहीं पढ़ना पड़ेगा, एक लाइन और काम खत्म, तीस सेकंड की बात है ये बस। चौथे क्वेश्चन पे आओ। चौथा क्वेश्चन है गैस बॉक्स सिंड्रोम। अब ये सिंपल फैक्ट फैक्ट था ये, और कई सारे फैक्ट होंगे जो आपको नहीं आएंगे क्योंकि आप भगवान थोड़ी हो सब कुछ याद कर लोगे, तो मेरे को भी याद नहीं था ये। तो गैस बॉक्स सिंड्रोम लिखा और उसका बस मतलब लिख दिया, स्पीरियस स्प्यूरियस पॉलीसाइथेमिया को कहते हैं, बेसिकली उसका एक सिनोनियम है, स्पूरियस पॉलीसाइथेमिया को गैस बॉक्स सिंड्रोम कहते हैं। ऐसे ही कई सारे फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आएंगे जिसको सिंपल आप ऐसे लिख दो, क्योंकि आप उसको बार बार भूल सकते हो फ्रेंड, तो आप बेसिकली उसको लिखो, रिवाइज करो और ये आपके हमेशा मेमोरी में बैठ जाएगा। पाँचवें क्वेश्चन पे आओ। अब इस सिम्पसन्स फेसिया जब पहली बार सुना ना, और ना रैपिड रिवीजन में मैंने पढ़ा था ना BTR में मैंने पढ़ा था, तो सिम्पसन्स फेसिया पे मैंने ये क्वेश्चन नहीं पढ़ा था। तो बेसिकली मेरे को क्या लगा कि अब इस पर तो शॉर्ट नोट बनाना पड़ेगा, तो इसके सारे ऑप्शंस पढ़े और इसका एक शॉर्ट नोट बनाया। आप सिम्पसन्स फेसिया का शॉर्ट नोट देखो कितना बढ़िया बनाया मैंने। सिम्पसन्स फेसिया लिखा, सब प्लूरल मेम्ब्रेन लिखा। सब प्लूरल मेम्ब्रेन लिखते ही पता चला पहली बात तो ये प्लूरा मतलब लंग्स के आसपास है, तो ये एपेक्स पे था, ठीक है। इससे ये पता चल गया कि एपेक्स वाला है कि एपेक्स पे होगा या बेक्स पे होगा, तो सब सिम्पसन्स फेसिया एपेक्स पे होगा। उसके बाद इसकी अटैचमेंट्स पूछी गई थी बेसिकली, और वो अटैचमेंट इस तरीके से थी कि आप इसमें भी देख सकते हो सी सेवन से लेकर टी वन तक थी, तो बस ये लिख दिया सी सेवन और inner part of T one. Inner जरूर लिखना क्योंकि इनर आउटर मैनाटमी क्वेश्चन में इनर आउटर लेटरल मीडियल इन पे ही फंसाते हैं, तो इनर आउटर में मैंने इनर लिख दिया और सी सेवन लिख दिया, तो ये क्वेश्चन भी मेरा सॉल्व हो गया। अब दोबारा जब रिवाइज करूँगा तो सिर्फ इतना रिवाइज करूँगा, Sibson's fascia sub pleural membrane apex पे हो गया ये, और सी सेवन और रिब वन, इस तरीके से ये भी एक लाइन में फिनिश है।
आओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन एक क्लिनिकल क्वेश्चन था। अब ये क्वेश्चन जब आप रिवाइज करते हो ना इस तरह के क्वेश्चन तो बहुत टाइम ले लेते हो भाई। तो अगर आपने उसके शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं ना तो बहुत कम समय में होगा। अब ये रिवाइज करोगे ना मिनिमम तीन मिनट तो लगी लग ही जाएगा और डर भी जाओगे ऐसे क्वेश्चन से जब आप लास्ट टाइम में रिवाइज कर रहे होगे तो, अगर नॉर्मल इंसान हो तो। क्योंकि कुछ टॉपर्स होते हैं वो बहुत बार रिवाइज कर चुके होते हैं तो उनको कुछ ऐसा फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन कुछ मोस्टली तो मीडियम रैंकर्स ही होते हैं ना भाई। तो आप ऐसा हो सकता है कि उस समय आपको ये बहुत बड़ा क्वेश्चन लगे, आप काफ़ी टाइम दे दो, तो उसके लिए पहले ही आप ऐसे क्वेश्चंस के आप एक शॉर्ट नोट बना लो। तो ये बेसिकली क्वेश्चन क्या था कि एक सिक्स ईयर ओल्ड बॉय है, experience life threatening shock, his CT scan showed large amount of ascites, bowel wall thickening and poor or absent enhancement of strangulated bowel segment. Basically ये क्वेश्चन था, इसकी एक्सप्लेनेशन पे मुझे पता चला कि ये इंटरनल हर्निया का केस है, कंजेनाइटल इंटरनल हर्निया का केस है, ठीक है, विथ स्ट्रैंगुलेशन। अब ये पहली बार तो मैं सुन ही रहा था कि कंजेनाइटल इंटरनल हर्निया भी होता है, तो मैंने इससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन थी मैंने इसको इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ा और उसको एक लाइन में लिख लिया। कैसे? कंजेनाइटल इंटरनल हर्निया, I H का जगह इंटरनल हर्निया भी लिखा क्योंकि इंटरनल हर्निया उस समय मेरे को पता ही नहीं था, तो कंजेनाइटल हर, इंटरनल हर्निया लिखा। फिर नियोनेट में लिखा कि इसका मोस्ट कॉमन टाइप कौन सा होता है, तो ट्रांस मेसेंट्रिक टाइप होता है, बस इसको याद कर लिया। कुछ चीज़ होती है जो आपको रट लेनी होती है, तो मोस्ट कॉमन ट्रांस मेसेंट्रिक याद कर लिया। और इसका रिस्क फैक्टर क्या था कि प्रीवियस एब्डोमिनल सर्जरी करी होगी तो इसमें इंटरनल हर्निया के चांसेस बढ़ते हैं। और फिर विद टाइम जब मैंने सर्जरी में पार्ट पढ़ा तो मुझे पता भी चला कि ये प्रीवियस एब्डोमिनल सर्जरी करते हैं तो पीटरसन हर्निया जो होता है इसी तरीके से शायद एक हर्निया होता है। तो उसी तरीके से कंजेनिटल इंटरनल हर्निया था जो प्रीवियस एब्डोमिनल सर्जरी करते थे तो ट्रांसमेसेंट्रिक टाइप का सबसे कॉमन टाइप का होता है। और फिर जो इसमें इसका जो आंसर पूछा था ना कि किस तरीके से सूचर लगाओगे, तो बस उसको लिख दिया single layer seromuscular Lembert suture लिख दिया, ठीक है। इस तरीके से इसका सॉल्यूशन यहाँ पे मेरे को एक लाइन में मैंने इसको लिखा और मोस्ट ऑफ द पॉइंट्स मैंने इसके कवर कर लिए। कंजेनाइटल इंटरनल हर्निया के नियोनेट में मोस्ट कॉमन टाइप ट्रांसमेसेंट्रिक होता है, प्रीवियस एब्डोमिनल सर्जरी इसके रिस्क फैक्टर है और single layer seromuscular Lembert suture लगाते हैं। अब दोस्त ये कहीं भी आपको रैपिड रिवीजन या BTR में नहीं मिलेगा, ये PYQ से ही कवर होते हैं और ऐसे टॉपिक्स आपको कवर करने हैं। ये नहीं सोचना कि RR कर लिया, BTR कर लिया और हो गया भाई काम खत्म, नहीं, नहीं होगा। अब बस पासिंग रेंज में रह जाओगे। आपको अपनी ड्रीम ब्रांच चाहिए तो ऐसे आपको नोट्स बनाने हैं एक्सप्लेनेशन के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन तो उस समय तो मुझे नहीं आता था, अब तो अगर आप पूरा सिलेबस कर कवर कर लोगे तो ज़रूर आएगा, लेकिन उस समय जब मैंने क्वेश्चन पढ़ा था तो ये क्वेश्चन मुझे नहीं आता कि ACLS में वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में after cardiac arrest other than epinephrine के अलावा कौन सी ड्रग्स दे सकते हैं, ठीक है। तो मुझे इतना पता था एट्रोपिन नहीं दे सकते, बस इन तीनों में मैं कंफ्यूज हो गया कि कौन सा दे सकते हैं, और एडिनोसिन भी नहीं दे सकते, एमियोड्रोन और डोपामिन में मैं उस समय कंफ्यूज था कि कौन सा दे सकते हैं। तो बेसिकली इसका आंसर तो एमियोड्रोन था। और इससे मैंने तीन चीज़ें निकाली कि लिडोकेन मतलब लिग्नोकेन, एपिनेफ्रिन और एमियोड्रोन तीनों दे सकते हैं हम इसमें कार्डियक अरेस्ट के पेशेंट में। और फिर मैंने उसको ऐसे लिखा जैसे आप देख सकते हो, A C L S epinephrine one raise to ten K की डोज में देते हैं, एमियोड्रोन थ्री हंड्रेड एम जी और लिग्नोकेन वन एम जी, क्योंकि इन तीनों डोज को बार बार पूछते हैं वो, तो मैंने एक नोट्स में लिख लिया। अब इससे कितने सारे क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं आपको पता है। आपको ए सी एल एस में ये तीनों दवा दे सकते हैं, पहली बात तो, ठीक है। उसके बाद category of drug, anti arrhythmic कौन सी ड्रग दे सकते हैं, फिर एनेस्थेटिक कौन सी दे सकते हैं, ये सारी ऐसे करके क्वेश्चन पूछ सकता है। डोज इन तीनों की पूछ सकता है क्योंकि ये कार्डियक इमरजेंसी है और इनकी डोजेज आपको आनी चाहिए। तो इस तरीके से आप एक लाइन में कई सारे क्वेश्चन कवर कर रहे हो और ये ही टेक्निक आपको अपनानी है अगर आपको एक्सेल करना है अपने एग्जाम में, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। नेक्स्ट क्वेश्चन था हार्ड प्लेट इसमें से क्या क्या कंटेन करता है। अब इसमें थोड़ी बहुत अगर आप अपना दिमाग लगाओगे तो भले ही केराटिनाइज सोच लोगे, केराटिनाइज सोच लोगे, माइनस सलाइवरी ग्लैंड सोच लोगे। अब यहाँ पे मैं कंफ्यूज था सब म्यूकोसा या एबसेंट म्यूकोसा, तो बस इसके शॉर्ट नोट्स बनाए मैंने फिर से, मतलब एक लाइन में इसको लिखा हार्ड प्लेट केराटिनाइज, तो चलो हम लोग अपना दिमाग लगा के लगा ही लेंगे और माइनर भी लगा लेंगे, लेकिन इसमें सब म्यूकोसा भी होती है, तो इस तरीके से मैंने लिख लिया, ठीक है। इस तरीके से आपको करना। फिर इतना सारा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, जब आप रिवाइज करोगे सीधे इसको पढ़ो, काम खत्म। इसमें जो ताम झाम लिखा हुआ है कुछ काम का नहीं रहता है वो, ठीक है। इतने बड़े बड़े जो एक्सप्लेनेशन रहते हैं मैरो के या फिर किसी भी के, उसका कोई मतलब नहीं होता, आपको बस काम की चीज़ निकालनी है और उसको लिख लेना है। अब जब आप स्क्रीनशॉट लेकर रखते हो तो उस समय आप इतना तो दिमाग रहता नहीं है कि क्या उस समय हमने पढ़ा था, फिर हम दोबारा दोबारा पढ़ते हैं, दोबारा दोबारा पढ़ने के चक्कर में हमारा काफ़ी समय जाता है। तो आप अगर ऐसे करोगे तो आपके ये एक ही पेज चल रहा है, उसी में मैंने इतनी सारी चीज़ें लिख रखी हैं, ठीक है। अब ये देखो, अब ये देखो एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है। उस समय में मैंने क्वेश्चन करा था और ये मेरे आई एन आई में क्वेश्चन आ गया था और NEET PG I N I में इसी साल आया कि पोस्टह्यूमस चाइल्ड को किसे कहते हैं। तो उस समय इस टर्म का मुझे मतलब नहीं था जिस समय मैं पहली बार इस क्वेश्चन को कर रहा था। तो मैंने लिखा था कि पोस्टह्यूमस चाइल्ड मतलब डेथ ऑफ बायोलॉजिकल फादर, और इसी साल ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आ गया। तो ये फ़ायदा होता है PYQ करने का और PYQ के नोट्स बनाने का। अब इतना सारा दोबारा पढ़ने आप ये पढ़ोगे child delivery after death of child delivery, ये सारा इतना सारा पढ़ो, फिर दो तीन मिनट, उससे अच्छा है कि आप दस सेकंड में ये पढ़ लो, क्योंकि आपको सारा सिलेबस कवर करना है, ठीक है। मैं बार बार ये कह रहा हूँ आपको क्योंकि आपको सारा सिलेबस कवर करना है, एक सब्जेक्ट नहीं कवर करना है, एग्जाम पूरे सिलेबस का आएगा, ठीक। अब लास्ट क्वेश्चन एक और आपको बताता हूँ। अब ये देखो, ये क्वेश्चन मेरे को समझ नहीं आता था, where to look for preductal oxygen saturation in P D A in three minute one infant. ये हमारे क्लिनिक्स में भी हमारे प्रोफेसर पूछते हैं, तो ये MCQ के रूप में भी मेरे पास आया क्वेश्चन, उस समय मेरे को ये क्वेश्चन याद नहीं था मतलब, तो इसका फीटल राइट अपर लिम्ब किया और इससे इसका एक्सप्लेनेशन भी थोड़ा बहुत मैंने लिख लिया क्योंकि इसमें greater than three percent oxygen saturation होता है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसके भी नोट्स बनाए। तो आप देख सकते हो ये मेरा एक ही पेज चल रहा है, मैंने कट कट कर कर डाला है।
और इस तरीके से अगर आप एक मॉड्यूल करते हो तीस मॉड्यूल तीस क्वेश्चन का, तो आप उसको एक पेज में कवर कर सकते हो। मान लो कोई आप एक जीटी करते हो, मैं ग्रैंड टेस्ट यहाँ पे आपको अपना शो नहीं कर सकता हूँ कॉपीराइट इशूज़ के कारण, नहीं तो आपको उसको मैं दिखाता। अगर आप एक अपना ग्रैंड टेस्ट करते हो, उसमें तीस चालीस क्वेश्चन इनकरेक्ट करते हो, उसका एक बना लो पेज यार, और उस पर उसको सारे गलत लिख लो, और फिर देखो आप अपना ग्रैंड टेस्ट को कितनी जल्दी क्विकली रिव्यू रिव्यू कर पाते हो। क्योंकि सभी कहते हैं, जितने भी आपके कोचिंग फैकल्टीज वाले होते हैं सभी कहते हैं रिव्यू करना है, और रिव्यू का ये बेस्ट ऑप्शन है कि आप एक पेज पे लिख लो सारे ऑप्शंस और उनके आंसर्स, और दोबारा जी टी दस दिए हैं तो दस पेज बना लो और दस पेज को रिव्यू करो। यही मैं करता था, और इस तरीके से आपके जी टी जल्दी कवर हो जाएंगे, और इस तरीके से आप एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी ऐड कर पाओगे, क्योंकि थ्योरी कभी नहीं कर पाओगे आप दोबारा पूरी की पूरी इंटर्नशिप के दौरान, और इंटर्नशिप पोस्ट इंटर्न भी हो तब भी इतना सारा कंटेंट होता है कि आप कभी नहीं कर पाओ। भले ही आप स्टार्ट कर दो, बीच में जाके आप फिर आपका मूड बदल जाएगा, क्योंकि आप देख लोगे कि मेरे से नहीं होगा, फिर आप B T R R R करोगे। उससे अच्छा है कि अभी इस बात को समझ लो कि आपको BTR करना है, आर आर करना है और PYQs करने हैं, और यही चीज़ करोगे और ऐसे शॉर्ट नोट्स बनाओगे आप ज़रूर इस NEET PG के स्ट्रगल से बाहर निकल जाओगे मेरे दोस्त, ठीक है, और एक अच्छी रैंक निकल निकाल पाओगे। कोई भी कंफ्यूजन आ रही है इससे रिलेटेड कि कैसे MCQ notes बनने में आपको और कोई तकलीफ आ रही है, तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, यूट्यूब पे भी कमेंट कर सकते हो, टेलीग्राम चैनल का लिंक और इंस्टा का भी मैंने आईडी अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप उस पर भी नई प्रॉब्लम्स मेरे को पोस्ट कर सकते हो, मैं आपको डेफिनेटली उसका आंसर दूंगा, ठीक है। और भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मेरे इस चैनल पे है, हर सब्जेक्ट से रिलेटेड मैं वीडियो बनाई है, उस पर भी आप देख सकते हो कि कैसे आपको अपना सब्जेक्ट कवर करना है, ठीक है। अगर कोई आपको डिमांड है किसी वीडियो की, आप वो मेरे टेलीग्राम चैनल पे आके डिमांड कर सकते हो कि भैया इस वीडियो पे बना दो, मेरे को ये वीडियो चाहिए, तो मैं डेफिनेटली वो बना दूँगा, ठीक है। तब तक आप बढ़िया से पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, कॉन्फिडेंट रहो, कभी कोई होप नहीं हारनी है, और डेफिनेटली आप अचीव कर लोगे अपने dream. Till then good bye, और यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू। अगर कंटेंट अच्छा लग रहा है तो शेयर करो, सब्सक्राइब करो अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ। Good bye.